हेलो ट्रेडर्स आज की वीडियो भापको बताने जा रहा हूं मैं कि आप कैसे एंजल वन में आपने जितने भी ट्राइंड्सक्षिन किया है जितने भी पैसा विड्राउ किये और पैसा डाला आपने तो उसका ट्राइंडिटेल्स आप कहां से देखेंगे कितना फंड कि देखने के उनको doubt होते रहता यार मैंने कितना पैसा डाला था कितना withdraw किया था तो वो सभी details आप कैसे चेक कर सकते हैं और कहां चेक कर सकते हैं उसके बारे मैं इस फीडियो पर आपको पताने जा रहा हूँ है तो चलिए हम चलते हैं अपने angel one के app पे तो जैसे कि आप देख यहां पर क्लिक करता हूँ आप पूरा नीचे जाए फिर नीचे जाएंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं fund transaction history तो यहां पर आपको add fund and withdraw history यहां पर आपको मिलेगा fund transaction में add fund withdraw history तो आपको फिर से बता देता हूँ आपको कहा पर जाना है आपको यहां पर account पे क्लिक करना है यह अकाउंट पे क्लिक करिएगा सब्सक्राइब पहले और पूरे नीचे चले जाएए नीचे जाने के बाद में यहां पे आपको fund transaction दिखेगा यहां पे add fund withdraw history इस पर हम क्लिक करिएगा देखे यहां पर जैसी मैंने क्लिक किया यहां पे क्लिक करने के बाद पर यहां पर कितने बार मैंने फंड डाला है 19 सब्सक्राइब 10 सब्सक्राइब 31 अगर 35 अगर और इस तरीके से आप यहां पर आपको पूरा डिटेल्स मिल जाएगा fund withdraw में आप जाएगे तो यहां पर आपको fund withdraw आपने कपकप किया है तो जो भी लोग beginners होते हैं उनको बहुत दिकास होता समझने के लिए कि कैसे हम समझें कि fund कहां पैड किया है कहां पर withdraw किया है कि इतने transaction डिटेल हुए है तो आप यहां से आप जाके आप चेक कर सकते fund transaction डिटेल से fund added and fund इस्ति ठीक है तो जो भी नए लोग आया है ना इस वीडियो पर मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि मैंने अपने चैनल पर stock market के angel one के पूरे वीडियो भी upload किया हुए है तो जो भी बीगिनर्स है वो यह वीडियो को जाके देख सकता है basic stock market क्या है sensex क्या nifty क्या type of market timing trading order क्या है brokerage charges क्या है other charges क्या है angel one का app कैसे use करेंगे chart आप कैसे read कर सकते हो angel one के app में nifty bank nifty option call option क्या होता है और यहां पर लाइब ट्रेडिंग करके भी दिखाया हुआ है morning cup first trade आपको कैसे लेना चाहिए second trade कैसे लेना चाहिए candlestick pattern क्या होता है reversal trading strategy क्या कहां-कहां से market reverse होता है उसको कैसे पकड़ोगे आप और यहां पर price action setup भी बताया है मैंने और यहां पर फॉर्थ पाइवर्ट पॉंट इस ट्रेडिंग करने के लिए आपको क्या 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 रॉंग टर्म इंवस्मेंट करने के लिए scalping की strategy है यह आप मनी मनेजमेंट रिस्क मनेजमेंट और पेपर ट्रेडिंग यह सभी चीजे मैंने इस वीडियो पर आपको यहां पर आपने चैनल पर बताया तो आपको पहली बर आया है तो मैं चैनल को आप लाइक करिए शेयर करिए सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि जब भी मैं नए वीडियोज अप्लोड करूं आप उनके नोटिफिकेशन मिलते रहे इस वीडियों पस इतनी थैंक यू